Hello students, class tenth English की बुक फुटप्रिंट्स विदाउट फिट, इसका जो चैप्टर वन है अ ट्रायम्फ ऑफ सर्जरी, इसके क्वेश्चन आंसर्स को देखते हैं। तो पहला क्वेश्चन इसमें पूछा गया है, why is Mrs Pumphrey worried about Tricki. तो मिसेस पम्फ्री जो थी वो ट्रिकी के बारे में क्यों चिंतित थी? ट्रिकी कौन था? एक डॉगी था उनका, उनका पेट था मिसेस पम्फ्री का। तो वो क्यों चिंतित थी उसके लिए? Answer is Mrs Pumphrey is worried about Tricki because he was not eating anything and had bouts of vomiting. He lied down on the rug panting. तो मिसेस पम्फ्री क्यों चिंता कर रही थी? क्योंकि जो ट्रिकी था वो कुछ भी नहीं खा रहा था और बल्कि उसे उल्टी हो रही थी और वो, अ, लेटा हुआ था और हाँफ रहा था, इसलिए उनको चिंता लग रही थी क्योंकि वो कुछ भी नहीं खा रहा था, अपनी फेवरेट चीज़ें भी वो नहीं खा पा रहा था। सेकेंड क्वेश्चन है, what does she do to help him, is she wise in this? अब जब ये इसकी तबीयत इतनी ख़राब थी तो मिसेस पम्फ्री ने उनकी क्या हेल्प की और क्या वो समझदार थी इस चीज़ में? Answer is Mrs Pumphrey started giving him extra snacks like malt, cod liver oil and Horlicks to improve his condition. तो मिसेस पम्फ्री को लगता है कि उनका जो डॉगी है पेट, तो उसे, अ, कुछ शायद कुपोषण हो गया है, मेल न्यूट्रिशन हो गया है, तो उसके लिए वो उसको एक्स्ट्रा चीज़ें खाने के लिए देती हैं जैसे माल्ट, कॉड लिवर ऑयल और Horlicks. She is not wise in doing so because over feeding has made him very fat and lazy. बल्कि वो इस मामले में समझदार बिल्कुल भी नहीं थी क्योंकि, अ, वो एक्स्ट्रा चीज़ें दिए जा रही थी और ज़्यादा खाने की वजह से जो ट्रिकी था वो मोटा और आलसी होता जा रहा था, इसीलिए वो चल भी नहीं पा रहा था और उससे कुछ खाया भी नहीं जा रहा था। तो मेन प्रॉब्लम ही उसका ओवर ईटिंग था और लेकिन उनको लग रहा था कि शायद ये कम खा, खा नहीं पा रहा है तो और ज़्यादा चीज़ें दिए जा रही थी, तो इसलिए वो समझदार तो बिल्कुल भी नहीं थी। Question number three, who does I refer to in this story? इस स्टोरी में आई किसको कहा गया है? Answer is I refer to the veterinary doctor Mister James Herriot. तो ये जो वेटनरी डॉक्टर थे मिस्टर जेम्स हैरियट, उन्होंने ही ये स्टोरी लिखी है, तो वो उन्हीं के लिए ये आई शब्द यूज़ किया गया है। Question number four, is the narrator as rich as Tricki's mistress? अब ये जो नरेटर है वो आपको पता है कि डॉक्टर है, लेकिन क्या वो उतने ही अमीर थे जितनी ट्रिकी की मालकिन थी? Answer is no.
नहीं, वो इतने अमीर नहीं थे। क्यों? The narrator is not as rich as Tricki's mistress because he is surprised by the enriching item she sends for Tricki. बल्कि क्यों नहीं थे? क्योंकि वो बाबा बहुत ही आश्चर्यचकित होते थे जब उनकी मालकिन ट्रिकी के लिए जो आइटम्स भेजती थी, वाइन भेजती थी, एग्स भेजती थी, तो इन सबको देख देख के और उसके अलग अलग बाउल्स थे, अलग अलग बेड थे, तो ये सब देख के वो बहुत सरप्राइज होते थे, तो इसलिए वो इतने रिच नहीं थे। Next question is how does he treat the dog. अब ये डॉक्टर ने कैसे उस डॉग का ट्रीटमेंट किया? The doctor gave Tricki no food but plenty of water for two days. He set him free for physical activities to improve his health. तो डॉक्टर को समझ में आ गया था कि ये बहुत ज़्यादा खाने की वजह से और इसको प्रॉब्लम हो रही है, इसलिए डॉक्टर ने क्या किया कि उसको कुछ भी खाने के लिए नहीं दिया, बल्कि पानी ही दिया, बहुत सारा पानी पीने के लिए दिया दो दिन तक, और कुछ भी खाने को नहीं दिया, और उसको फिज़िकल एक्टिविटीज़ के लिए फ्री कर दिया ताकि वो और दूसरे डॉग्स के साथ खेले और उसकी सेहत अच्छी हो जाए। उन्होंने इसके अलावा कोई भी उसका मेडिकल ट्रीटमेंट नहीं किया था। Question number six, why is he tempted to keep Tricki on as a permanent guest? अब डॉक्टर ये क्यों चाहता था कि ये जो ट्रिकी आया है उनके हॉस्पिटल में, आया तो पंद्रह दिन के लिए था, लेकिन डॉक्टर को ऐसा लगता था कि ये परमानेंट यहीं पर गेस्ट बन के रह जाए, ये हमेशा यहीं रहे। ऐसा क्यों सोचा उन्होंने? Answer is Mister Herriot is tempted to keep Tricki on as a permanent guest because of the fresh eggs, wine and brandy he is enjoying in Tricki's name. तो उनको क्यों लग रहा था कि ये उनके यहाँ मेहमान बन जाए? क्योंकि जो उनकी मालकिन थी वो फ्रेश एग्स भेजती थी, वाइन भेजती थी और ब्रांडी भेजती थी, और ये चीज़ें तो उसको खाने के लिए नहीं दी जाती थी क्योंकि खाने की वजह से उसको प्रॉब्लम हुई थी। तो ये जो भी चीज़ें आती थी ये सब वो डॉक्टर और उनके पार्टनर एंजॉय करते थे। तो वो ट्रिकी के नाम पे इन सब चीज़ों को एंजॉय कर रहे थे, तो उनको लग रहा था कि ये ट्रिकी यहीं बना रहे ताकि वो इन चीज़ों को और ज़्यादा इंजॉय कर सकें। Question number seven, why does Mrs Pumphrey think the dog's recovery is a triumph of surgery? जैसा कि इस लेसन का नाम है ट्रायम्फ ऑफ सर्जरी, तो ये मिसेस पम्फ्री ने ऐसा क्यों सोचा कि डॉग की जो रिकवरी है वो सर्जरी की जीत है? Answer is Mrs Pumphrey thinks that Tricki's recovery is a triumph of surgery because his illness was very serious, but he had recovered completely in two weeks. Mrs Pumphrey को ऐसा इसलिए लगा कि ये सर्जरी की जीत है क्योंकि जो ट्रिकी था वो उसकी जो बीमारी थी वो बहुत ही गंभीर थी, लेकिन वो मात्र दो हफ्तों में ही पूरी तरह से ठीक हो गया। इसीलिए उसने डॉक्टर को ये कहा कि ये ट्रायम्फ ऑफ सर्जरी है। ओके, थैंक यू स्टूडेंट्स। तो आप को ये आंसर बहुत ही जल्दी याद हो जाएंगे और अगले वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए। Thanks for watching.